नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षाएं March के अंतिम सप्ताह में होगी। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक की मैट्रिक एवं इंटरमीडिएट की दोनों टर्म की परीक्षा एक साथ होगी। प्रत्येक विषय में पहली पाली में पहले टर्म तथा दूसरी पाली में दूसरे टर्म की परीक्षा ली जाएगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने सोमवार को इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। विभाग के सचिव राजेश शर्मा ने यह आदेश जारी करते हुए जैक के सचिव को पत्र भेजकर March के अंतिम सप्ताह में यह परीक्षा आयोजित करने के निर्देश दिए। जैक को दिए गए निर्देश के अनुसार प्रत्येक विषय में पहली पाली में पहले टर्म की परीक्षा ओएमआर सीट पर ली जाएगी। वहीं डेढ़ घंटे की इस परीक्षा में वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाएंगे। दूसरी पाली की भी उसी विषय की परीक्षा डेढ़ घंटे की होगी, जिसमें दूसरे टर्म के प्रश्न पूछे जाएंगे। दूसरे टर्म की परीक्षा उत्तर पुस्तिका पर ली जाएगी, जिनमें लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय अर्थात विषयनिष्ठ प्रकार के प्रश्न होंगे। Jharkhand में कल से होगी बारिश। Jharkhand में बुधवार से फिर से दो दिन तक बारिश की संभावना है। बुधवार को उत्तर पश्चिम भाग में पश्चिम विक्षोभ के प्रभाव से बनने वाला साइक्लोनिक सर्कुलेशन सक्रिय हो जाएगा। इसका असर 9 फरवरी को Jharkhand में दिखाई पड़ने लगेगा। दोपहर के बाद मौसम में बदलाव होगा। वहीं आसमान में बरसने वाले बादल छाने लगेंगे। इसी दिन राज्य के उत्तरी भाग में गढ़वा से लेकर साहेबगंज के बीच और बिहार की सीमा से सटे इलाके समेत मध्य भाग के Ranchi, खूंटी, रामगढ़, बोकारो, हजारीबाग और गुमला जिला में कहीं-कहीं हल्की और कुछ जगहों पर हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होगी। Jharkhand उत्पाद सिपाही में पाँच सौ तिरासी पदों पर भर्ती। उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग अंतर्गत उत्पाद सिपाही की रिक्तियों के विरुद्ध Jharkhand उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा 2022 के लिए ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं, जो 25 फरवरी से 26 March की मध्यरात्रि तक आमंत्रित किए गए हैं। आवेदन संबंधी विस्तृत विवरणिका आयोग के वेबसाइट J S S C dot N I C dot in पर उपलब्ध है। अभ्यर्थी विवरणिका में अंकित अर्हता अनुसार एवं शैक्षणिक योग्यता तथा निर्धारित आयु सीमा के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन दे सकते हैं। आवेदन पत्र J S S C dot N I C dot in पर उपलब्ध है। ट्रांसजेंडरों को मिलेगी सरकारी सुविधाएं। Ranchi डीडीसी ने बैठक में ट्रांसजेंडर कम्युनिटी को विभिन्न सरकारी योजनाओं का लाभ दिलाने के लिए उनके आधार कार्ड एवं ट्रांसजेंडर सर्टिफिकेट बनाने, आश्रय उपलब्ध कराने, कोविड नाइन्टीन टीकाकरण और स्वास्थ्य जांच से संबंधित विषयों पर चर्चा करते हुए जिला समाज कल्याण पदाधिकारी को आवश्यक दिशा निर्देश दिए। उप विकास आयुक्त विशाल सागर ने ट्रांसजेंडर के आधार कार्ड बनाने, कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन और स्वास्थ्य जांच के कैंप लगाने का निर्देश दिया। डीडीसी ने कहा कि जहां पर ट्रांसजेंडर समूह में रह रहे हैं उसके आसपास कैंप लगाने की व्यवस्था करें।
नौवीं कक्षा से ऊपर के शिक्षकों की प्रतिनियुक्ति रद्द। Ranchi के उपायुक्त छवि रंजन की अध्यक्षता में सोमवार को जिला स्तरीय कोविड टास्क फोर्स की बैठक आयोजित की गई। कोरोना टीकाकरण की समीक्षा के दौरान अच्छा प्रदर्शन करने वाले अधिकारियों की प्रशंसा की गई, जबकि औसत से कम प्रदर्शन करने वाले बीडीओ को उपायुक्त ने कड़ी चेतावनी दी। उन्होंने कहा कि निर्धारित लक्ष्य के अनुरूप जल्द से जल्द प्रदर्शन सुधारे, नहीं तो वेतन रोका जाएगा और विभागीय कार्रवाई की अनुशंसा की जाएगी। इस दौरान सिविल सर्जन को नौवीं कक्षा से ऊपर के शिक्षकों की प्रतिनियुक्ति रद्द करने का निर्देश भी दिया। तीन अनाथ भाई बहनों को गुमला के सीडब्ल्यूसी में मिला संरक्षण। गुमला प्रखंड के चुहरू अहिरपुरवा गांव के तीन अनाथ भाई बहनों को सीडब्ल्यूसी गुमला ने अपने संरक्षण में ले लिया है। दोनों बहनों को बाल गृह व छोटे भाई को खुशमारना बाल गृह में रखा जाएगा, ताकि यहां बच्चों को सुरक्षा व शिक्षा मिल सकेगी। साथ ही सरकारी खर्च पर बच्चों की देखभाल भी होगी। सीडब्ल्यूसी गुमला के चेयरमैन कृपा खेस व सदस्य धनंजय मिश्रा ने कहा कि बच्चों के अनाथ होने की खबर मिलने के बाद गांव के लोगों व मिशन बदलाव के जितेश मिंज के सहयोग से बच्चों को सीडब्ल्यूसी कार्यालय में बुलाया गया था। सीआरपीएफ ने ग्रामीणों को दिखाई देशभक्ति फिल्म, साथ में खाया खाना। लातेहार जिला अंतर्गत बासकरचा गांव में पुलिस पब्लिक की दूरी को पाटने की कोशिश की गई। ग्रामीणों के बीच उपस्थित होकर साथ खाना खाए और देशभक्ति फिल्म दिखाई गई। इसके बाद ग्रामीणों की समस्या सुनकर हर संभव सहयोग का भरोसा दिया। वहीं ग्रामीण भी पुलिस के इस सहयोग से काफी खुश दिखे। सीआरपीएफ 218 बटालियन द्वारा कैंप में ग्रामीणों को देशभक्ति फिल्म दिखाई गई। इसके साथ ही ग्रामीणों को खाना भी खिलाया गया। इसके बाद सीआरपीएफ 218 बटालियन सहायक कमांडेंट संजीव बागड़ी ने ग्रामीणों से बातचीत कर ग्रामीण एवं अर्धसैनिक बल के बीच की दूरी को कम करने का प्रयास किया। तीन पीएलएफआई नक्सली खूंटी के रनिया से गिरफ्तार। खूंटी और चाईबासा जिले की संयुक्त पुलिस टीम की कार्रवाई में प्रतिबंधित नक्सली संगठन पीएलएफआई के तीन नक्सली को गिरफ्तार करने में सफलता मिली है। तीनों नक्सली की गिरफ्तारी खूंटी जिला के रनिया थाना क्षेत्र से हुई। गिरफ्तारी नक्सली गुदड़ी थाना के नियर बेड़ा जंगल में पुलिस के साथ गत तीन फरवरी 2022 को हुई मुठभेड़ में शामिल था। तोरपा के अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी ओम प्रकाश तिवारी ने पत्रकारों को इस बात की जानकारी दी है। अदरक की बोरियों में छुपाकर लाई जा रही लाखों की विदेशी शराब जब्त। पूर्वी सिंहभूम जिला अंतर्गत ढालभूमगढ़ में एनएच अठारह पर नूतनगढ़ के पास पुलिस ने तीन वाहनों पर लदी करीब 16 लाख रुपए की 535 पेटी विदेशी शराब जब्त किया है। दरअसल एक ट्रक और दो छोटे वाहनों पर 105 बोरा अदरक के बीच शराब छिपाकर लाई जा रही थी। इस बात की जानकारी ग्रामीण एसपी नाथू सिंह मीना, प्रशिक्षु आईपीएस प्रवीण पुष्कर और एसडीपीओ कुलदीप टोप्पो ने संयुक्त रूप से दी है।
झारखंड में कोरोना के तीन सौ तिहत्तर नए केस मिले, जबकि पाँच सौ तैंतालीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या छब्बीस सौ उन्नीस है। भारत में अंठावन हज़ार बावन नए केस मिले, जबकि एक लाख साठ हज़ार नौ सौ चौहत्तर मरीज स्वस्थ हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या नौ लाख निन्यानवे हज़ार दो सौ अट्ठाईस है। डॉक्यूमेंट्री बनाने झारखंड पहुँची जमैका की टीम। झारखंड का प्राकृतिक सौंदर्य, आदिवासी संस्कृति एवं परंपरा, महिला सशक्तिकरण, कृषि, स्वयं सहायता समूह प्रणाली पर आधारित डॉक्यूमेंट्री जमैका में दिखाई जाएगी। जमैका से आई दो सदस्यीय टीम ने झारखंड के खूंटी और रांची जिला का दौरा किया। टीम ने झारखंड के विभिन्न पर्यटक स्थलों, यहाँ के आदिवासी की सांस्कृतिक और उनकी परंपरा, स्वयं सहायता समूह की महिलाओं की कार्यप्रणाली, कृषि आदि की जानकारी हासिल की। जमैका की दो सदस्यीय टीम में कैरोल फ्रांसिस और ऑर्लो फिडलर शामिल थे। दोनों जमैका की जनसंपर्क प्रणाली के सदस्य हैं। झारखंड में इंटरनेट बंद करना अभिव्यक्ति की आज़ादी का हनन। झारखंड भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सह राज्यसभा सदस्य दीपक प्रकाश ने हेमंत सोरेन सरकार द्वारा तीन जिलों में इंटरनेट सेवा ठप करने को अभिव्यक्ति की आज़ादी का हनन बताया है। दीपक प्रकाश ने कहा कि कोडरमा, हजारीबाग और चतरा जिले में इंटरनेट सेवाएँ बाधित किया जाना सीधे तौर पर आम लोगों की अभिव्यक्ति की आज़ादी और लोकतंत्र पर हमला है। मां सरस्वती की मूर्ति विसर्जन जुलूस के दौरान विधि व्यवस्था संभालने में असफल रही सरकार इंटरनेट सेवा पर पहरा लगाकर आम लोगों की अभिव्यक्ति की आज़ादी छीनने का काम कर रही है। रिम्स पर चार पॉइंट चार एक करोड़ और पीएमसीएच पर तीन पॉइंट पाँच दो करोड़ जुर्माना। पर्यावरण के मानकों को ताक पर रखकर नियमों की अनदेखी करने वाली इकाइयों के मामले में झारखंड राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा की गई कार्रवाई को पार्षद मंडल की बैठक ने सही ठहराया है। सोमवार को प्रदूषण बोर्ड के अध्यक्ष अजय रस्तोगी की अध्यक्षता में हुई बैठक में इस प्रस्ताव पर सहमति व्यक्त की गई और ऐसी इकाइयों पर कड़ी कार्रवाई करने को कहा गया। बता दें कि राज्य की दो सौ अंठावन इकाइयों पर पर्यावरणीय क्षतिपूर्ति के तहत जुर्माना का प्रावधान करते हुए इन्हें नोटिस दिया गया। मैट्रिक इंटर परीक्षा का मॉडल प्रश्न पत्र इकसठ शिक्षक करेंगे तैयार। मार्च के अंतिम सप्ताह में होने वाली मैट्रिक एवं इंटरमीडिएट परीक्षा के लिए मॉडल प्रश्न पत्र जारी किए जाएँगे। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद ने मॉडल प्रश्न पत्र तैयार करने के लिए इकसठ शिक्षकों को लगाया है। इसमें स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षक एवं स्नातक प्रशिक्षित शिक्षक शामिल हैं। ये सभी शिक्षक अपने घर पर ही रहकर मॉडल प्रश्न पत्र तैयार करेंगे। इनके लिए वर्क फॉर होम लागू किया गया है। राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी ने इसे लेकर आदेश जारी करते हुए मॉडल प्रश्न पत्र तैयार करने में लगाए गए शिक्षकों की सूची जारी कर दी। उनके अनुसार 10 फरवरी तक मॉडल प्रश्न पत्र जारी किए जाने हैं।
पर्यावरण संरक्षण के प्रति बच्चे चैतन्य। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के पर्यावरण संरक्षण गतिविधि द्वारा भारत सरकार के शिक्षा और वन, पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के सहयोग से आयोजित राष्ट्रीय स्कूल पर्यावरण प्रतियोगिता 2022 के परिणाम की घोषणा रविवार को कर दी गई है। प्रतियोगिता का परिणाम देखने के बाद लगता है कि पर्यावरण के प्रति बड़े तो बड़े, छोटे बच्चे भी सजग हैं। तीन श्रेणियों में आयोजित 20 अंकों की प्रतियोगिता में कुल इकतीस हज़ार सात सौ चौहत्तर बच्चे शत प्रतिशत अंक लाने में सफल रहे। इनमें पहली से पांचवी कक्षा तक के छब्बीस हज़ार से अधिक बच्चे शामिल हैं। सीडब्ल्यूसी और जेजेबी में रिक्त पद पर 31 मार्च तक भरने का निर्देश। झारखंड राज्य में बाल कल्याण समिति और किशोर न्याय बोर्ड में रिक्त पदों पर नियुक्ति को लेकर दायर याचिका पर हाई कोर्ट में सुनवाई हुई। अदालत ने सरकार द्वारा मामले में हो रही लापरवाही पर कड़ी नाराजगी व्यक्त करते हुए समाज कल्याण विभाग के सचिव को 31 मार्च तक रिक्त पदों पर नियुक्त प्रक्रिया पूर्ण करने का आदेश दिया। साथ ही तब तक के लिए पूर्व में कार्य कर रहे अधिकारियों को अगले आदेश तक कार्य करते रहने का निर्देश दिया गया। जेएसएससी नियुक्ति नियमावली पर सुनवाई आज। जेएसएससी संशोधित नियमावली के खिलाफ दायर याचिका पर झारखंड हाईकोर्ट में मंगलवार को सुनवाई होगी। पिछली सुनवाई के दौरान सरकार को अदालत ने 8 फरवरी तक सरकार को जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया था। प्रार्थी रमेश हंसदा और खुश कुशल कुमार ने नियमावली को असंवैधानिक बता इसे रद्द करने का आग्रह किया है। याचिका में कहा गया है कि नई नियमावली में राज्य से दसवीं और बारहवीं करने वाले को परीक्षा में शामिल होने की शर्त रखी गई। इसके अलावा चौदह स्थानीय भाषाओं में से हिंदी और अंग्रेजी को हटा दिया गया, जबकि उर्दू, बांग्ला और उड़िया सहित बारह अन्य स्थानीय भाषाओं को शामिल किया गया। तेरह फरवरी को राहे में उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान, स्थानीय नीति और भाषा का विरोध। झारखंड में स्थानीय नीति उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित लागू करने तथा बाहरी भाषा हटाने की मांग को लेकर राहे में तेरह फरवरी को झारखंडी महाजुटान किया जाएगा। कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए राहे प्रखंड की होटलों पंचायत, सताकी और आंबाझरिया पंचायत के सभी गांवों में ग्रामीण के बीच बैठक के माध्यम से जागरूक किया जाएगा। कार्यक्रम के सक्रिय आंदोलनकारी देवेंद्र नाथ महतो ने कहा कि हमारा आंदोलन संपूर्ण झारखंडियों के हित में है। आपका राज्य आपके लिए तो हमारा राज्य हमारे लिए, आपकी भाषा आपके लिए तो हमारी भाषा हमारे लिए है। अपनी झारखंडी पहचान उन्नीस सौ बत्तीस लागू करने और बाहरी भाषा को हटाकर सिर्फ झारखंडी भाषा को अनिवार्य रूप से लागू करने के लिए है। घर बैठे ऑनलाइन बुक कर सकेंगे पानी का टैंकर। अब लोग शादी विवाह या किसी अन्य आयोजन पर नगर निगम से ऑनलाइन पानी का टैंकर मंगवा सकते हैं। इसके लिए लोगों को रांची नगर निगम आने की जरूरत नहीं होगी। लोग घर बैठे पानी के टैंकर को ऑनलाइन बुक कर सकते हैं।
सोमवार को Ranchi नगर निगम की ओर से इसका शुभारंभ कर दिया गया है। इस कार्य के लिए निगम की ओर से परफेक्ट सॉल्यूशन एजेंसी का चयन किया गया। लोगों को पानी के टैंकर की बुकिंग के लिए एजेंसी की वेबसाइट पर जाना होगा। वहीं बुकिंग करने में किसी तरह की परेशानी होने पर लोग निगम द्वारा जारी हेल्पलाइन नंबर एक आठ डबल जीरो दो पाँच आठ पाँच पाँच आठ सात पर कॉल कर सकते हैं। Jharkhand में इलेक्शन स्पेशल ट्रेन बेपटरी। उत्तर प्रदेश के पहाड़पुर में सुरक्षा जवानों को छोड़कर लौट रही इलेक्शन स्पेशल ट्रेन सोमवार की सुबह पहाड़पुर स्टेशन के पास में बेपटरी हो गई। ट्रेन की दो बोगियाँ पटरी से उतर गई। इस दुर्घटना के बाद धनबाद गया के बीच ट्रेनों का आवागमन ठप हो गया। छह घंटे की कड़ी मकसद के बाद दोनों बोगियों को पटरी पर लाया गया। इसके बाद ट्रेन चली। ईवीएम वेयर हाउस का निरीक्षण। Ranchi के उपायुक्त छवि रंजन ने सोमवार को मोराबादी के बिरसा मुंडा फुटबॉल स्टेडियम मोराबादी स्थित ईवीएम वेयर हाउस का निरीक्षण किया और सुरक्षा को लेकर निर्देशों का पालन करने को कहा। उन्होंने कहा कि ईवीएम के रख रखाव में भारत निर्वाचन आयोग के निर्देशों का पालन हर हाल में सुनिश्चित करें। इस दौरान विभिन्न राजनीतिक पार्टियों के प्रतिनिधि, उप निर्वाचन पदाधिकारी रामवृक्ष महतो एवं वेयर हाउस की ड्यूटी पर उपस्थित पदाधिकारी व कर्मचारी उपस्थित थे। डायन के नाम पर गुमला में वृद्ध की हत्या। गुमला सदर थाना क्षेत्र के टोटो रामपुर गांव निवासी दुलारी उराइन सत्तर वर्षीय की हत्या गांव के राजा उरांव ने कर दी है। दुलारी घर पर अकेली थी। राजा उरांव घर में घुसकर पहले लाठी से पीट पीट कर हत्या कर दी। इसके बाद शव को कुएं में डाल दिया। आरोपी राजा उरांव का कुछ दिन पहले बीमारियों से मवेशियों की मौत हो गई थी। कोडरमा में इंटरनेट बंद से लोग परेशान। कोडरमा जिले के मरकच्चो थाना क्षेत्र और कुछ देर बाद सीमावर्ती हजारीबाग जिले के बरही में रविवार देर शाम दो पक्षों के बीच उत्पन्न विवाद के बाद कोडरमा सहित चार जिलों में इंटरनेट सेवा बंद किए जाने का खासा असर दिखा। जिले भर में सोमवार को इंटरनेट सेवा बंद रही। ऐसे में हर तबका परेशान दिखा। समाहरणालय छोड़ अन्य विभागों में कामकाज भी बाधित रहा। वहीं वैक्सीनेशन का काम भी प्रभावित हुआ। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.